Friends, आज हम बात कर रहे हैं Trident Limited की Trident Limited में आज 20% का आपर सर्कीट लग गया है बहुत ही जबर्दस तेजी देखने को मिल रही है सुबह के टाई में यह आपर सर्कीट लग गया था लेकिन उसके बाद सर्कीट खुला फिर उसमें ट्रेडिंग हुई और बहुत ही जबर्दस ट्रेडिंग हुई आज वॉल्यूम के मामले में पूरे बाजार में यह दो नमबर पर है ट्रेड कर रहा है बहुत ही जबर्दस वॉल्यूम चल रहा है लेकिन फिर उसमें आपर सर्कीट लग गया क्योंकि बहुत ही भारी मात्रा में कॉंटिटी में बायर्स खड़े है और सामना सेलर बहुत कम है और बहुत ही बड़ी मात्रा में माल उठाये जा रहा है और इसके पीछे रिजन क्या है वो इस वीडियो में आप से हम शेयर करेंगे और जानने की कोशिज करेंगे कि इतनी वीडियो के मादेम से मिल जाएगी साथ में इसके टेकनिकल लेवल भी हम चेक करेंगे और जानने की कोशिज करेंगे कि आगे एक महीने तक क्या इस स्यूटियोशन बन रही है इसमें लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक बेला इकोन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बनाओ पहला नोटिफिक्शन आपको मिले वीडियो पसंद आए तो लाइक से जिरू किजिए चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं हूँ आपका दोस्स एसबी दवे और मेरे चैनल ऑनलाइन कमाई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंड्स सबसे पहले हम ट्रेडिंग की बात कर लेते हैं आज ट्रेडेंट लिमिडेटर का स्टॉक सुबह 11.30 पर ओपन हुआ और इसमें थोड़ इसी गिरावट हुई और ये लो में चला गया 11.15 के उसके बाद इसमें जबर्दस बाइंग सुरू हो गई और ये चला गया 20% अपर सर्कुट पर 12.90 पर फिर उसके बाद में इसमें फिर सर्कुट खुला और फिर इसमें नॉर्मल ट्रेडिंग सुरू होई लेकिन बाइर इतने जबर्दस थे बाइर की संक्या इतनी बड़ी थी और सामने सेलर बहुत कम थे और इसी की नतीजा ये हुआ कि 12 बज़े के पास फिर से इसमें अपर सर्कुट लग गया लेकिन उसके बीच में इसमें बहुत ही भहेंकर वॉल्म हुआ है वॉल्म के मामले में पूरे बाजार में दो नंबर पे ट्रेड कर रहा था अब अगर इसके वॉल्म की बात करेंगे तो वॉल्म सिरफ बारा बज़े के पहले पहले ही फ्रेंट्स बीच सी में 1 करोड 35,59,000 की वॉल्म हुई है और सामने 54,79,000 की डिलेवरी उठाई गी है और डिलेवरी का परसेंटेज है 40,41% यानि फ्रेंट्स बीच माल उठाई जा रहा है इसके पीछे कोई बड़ा कारण है और वो कारण क्या है हम जानने की इसमें कोशिस करेंगे एनस्टी की बात करेंगे तो 11 करोड 34,10,000 का वॉल्म हुआ और सामने 4 करोड 37,16,000 की डिलेवरी उठाई गई और डिलेवरी का परसेंटेज 38,55% यहाँ पर भी बहुत भारी मात्रा में नस्टी में भी वॉल्म जब्रदस हुआ है और सामने डिलेवरी भी बहुत ही भारी मात्रा में उठाई जा रही है तो कोई बहुत ज़्यादा कॉंटिटी में माल उठा रहा है और इसके पीछे हम चला इसके कमपनी के बेक्ग्राउंड में जाके देखेंगे कि ट्राइडेंट में आज इतनी तेजी क्यों बन रही है जैसे की फ्राइडेंट लिमिटेड एक स्माल केप कमपनी है जिसका मार्केट केप 6497.34 करोड का है कमपनी का जो बिजनस है वो डाइवर्सी 5 है कमपनी सबसे जो मुख्य बिजनस है कमपनी का वो है टेक्टाइल का बिजनस कमपनी इंडिया के अलावा पूरे वर्ड में भी कारोबार करती है वीदेश में बहुत सारी कंट्रीज के उसके अंदर उनका कामकाज है कमपनी टेक्टाइल का बिजनस करती है साथ में पेपर बिजनस भी करती है और कमपनी का कैमिकल्स का बिजनस भी है तो इस तरह से company के बहुत सारे कारोबार है और साथ में इंडिया के अलावा उसका export का कारोबार बहुत जादा है इंडिया के अलावा सबसे बड़ा जो उसका बाजार है वो है अमेरिका का बैड और बात लिनन का जो 70% उनका मार्केट वो अमेरिका से है और बाकी 20% मार्केट उनका अधर कंट्री से भी आ रहा है और company रेगुलरी अपने इंवेश्टर को डिवीडन बाटती है और जो इसकी प्राइज है वो लगातार बढ़ रही है इस वज़े से दोनों हाथ में लड़ू आ गए इंवेश्टर के मैंने पिछले काफी समय से ट्राइजन लिमिटर पर वीडियो बराए और लगातार आपको इसमें इंवेश्टमेंट करने के लिए बोला क्योंकि मुझे इस पर पूरा बरोसा था जब इसकी प्राइज 6 रुपे के आसपास थी तब भी मै का कारोबार अच्छा है तो एक समय आपको जरूर प्रॉफिट मिलेगा और देख लो यह सामने नतीजा है अगर आप सिर्फ दो मैने की बात करोगे तो फ्रेंड्स दो मैने में इंवेश्टर को बहुत ही जबरदस प्रॉफिट दे दिया है करीब दो मैने के अंदर 75% का र प्रमोटर सबसे बड़ी बात प्रमोटर अपनी हिस्षेदारी लगातार बढ़ा रहे और यही बातावरन जो लग रहा है कि आने वाले समय में इसमें और जबरदस तेजी बनेगी mutual fund जो quarter 2 तक यानि quarter 1 में जिसकी इस्षेदारी बिल्कुल 0% थी उन्होंने भी quarter 2 के दर्मियान इस पर भरुसा किया और mutual fund ने अपनी इस्षेदारी को 0.02% तक लेकर आए तो इस तरह से इसमें investment बढ़ रहा है लोगों का और भरुसा भी बढ़ रहा है और जिस तरह से आज जब बर्दस buying हो रहे हैं उससे लग रहा है कि इसमें बड़े investor अपना investment कर रहे है क्योंकि सामने सोट से जो news निकल कर आ रही है जो खबर निकल कर रहे है चन के जो खबर कमपनी का जो growth revenue हो है वो 64.66% बढ़ कर आ सकता है यानि जो अब quarter 3 का result आने वाला है वो result पिछले result से भी सांदार आ सकता है क्योंकि पिछली बार जो company ने result दिखाया था वो भी बहुत सांदार था company ने profit भी अच्छा दिखाया था अपने result में और इस बार जो result आएगा वो उससे भी बढ़कर आ सकता है company ने quarter 2 के दर्मियान 105.25 क्रोड का net profit दिखाया था जबकि उस समय COVID-19 का बहुत ज़्यादा असर था बाजार में lockdown लगे हुए थे उसके बावजुद भी company ने 105 क्रोड का profit दिखाया था तो इससे लग रहा है कि quarter 3 का result इससे भी जबदस आ सकता है और अब result आने की तयारी है बहुत जल्ड result डिकलेर हो सकता है और जैसे सुत्रों से खबर मिल रही है कि इस बाजार में जबदस तेजी बन रही है ट्राइट लिमिटेट का share दोड रहा है सरपड दोड रहा है 20% का circuit लग गया है और अब जो इसके आगे हम इसके technical level को चेक कर के जाने की कोशिस करेंगे इसमें और कितनी तेजी बन सकती है सबसे पहले हम डेली लेवल पर इसका चेक करते है technical level moving averages bullish निकल के आ रहा है technical indicators वो भी bullish है और moving averages crossover वो भी bullish है यानि आने वाले 2-3 दिन में इसमें और तेजी बन सकती है अभी weekly level की बात करेंगे तो moving averages bullish बन रहा है technical indicators वो भी bullish है और moving averages crossover वो भी bullish बन रहा है यानि एक सब्ता तक भी इसमें जबर्दस तेजी की संबावना और दिख रही है अगर हम इसके मंतली लोगर पर जाएंगे तो moving averages bullish है technical indicators वो भी bullish और moving averages crossover neutral निकल के आ रहा है तो आप समझ लो एक महीने तक इसमें और तेजी बनने वा यह एक penny stock था अब नहीं है friends यह penny stock था और हम तब भी बोलते थे यह number one penny stock है और यह सिरफ एक ऐसा कोईला है जो भी ख़दान में पड़ा हुआ है इसको polish करना बाकि है अब इसकी polish धिरे-द्रे हो रही है इसकी चमक निकल रही है और आने वाले समय में यह आपको बहुत ही ज confident के nature को आप जानते होंगे एक बड़ी jump मारने के बाद फिर वो price फिर रूड़ा रूख जाता है stock लेकिन वह बहुत बड़ी नहीं होगी क्योंकि अब जो है quarter three का मामला बंद रहा है और quarter three का result अच्छा आने की संभावना दीकरी है पूरी और इसी वज़े से इसमें लगात investment textile industries को promote कर रही है और चाइना से सारा कारोबार दिर दिर बंद हो रहा है विदेश company जितने भी foreign की countries है वो चाइना से अपना कारोबार समेट के इंडिया में shift कर रही है तो जो भी इनको export के order मिलने वाले वो Trident को मिलेंगे जरूर मिलेंगे क्योंकि उनके पास already export का knowledge है वो ब अपने finance rate रही है या अपना खुद का research करें क्योंकि मैंने वीडियो आपके educational purpose के लिए ही बनाए वीडियो पसन आए तो like से जरू कीजे और चैनल को subscribe कर दीजे थैंक्यू